तो इसी कड़ी में अब मैं बुलाना चाहूँगा आदरणीय बीके नाथमल जी। अभी आपने नाथमल जी के बारे में सुना, जैसा आप कह रहे थे कि बहुत प्रयत्न करते रहते हैं जजेस से मिलने का, उन्हें कार्यक्रमों में बुलाने का, ईश्वरीय परिवार से जोड़ने का, और चाहे कोई उन्हें बुलाए ना बुलाए, कोई सस्पिशन करे, चाहे उनकी इनविटेशन को स्वीकार करे अस्वीकार कर दे, उनको दुत्कार दे, गालियाँ दे दे, बावजूद इसके वो अपने सेवाओं पे डटे रहते हैं और हमेशा तत्पर रहते हैं अपनी सेवाओं में। ऐसे हमारे नाथमल, नाथमल भाई जी को मैं बुलाना चाहूँगा आज के कार्यक्रम में अपनी शुभकामनाएं देने के लिए पधारें। नाथमल भाई के लिए एक जोरदार ताली हो जाए, क्योंकि वो एक लाइव उदाहरण है कि कुछ भी हो जाए उन्होंने सेवा करनी है, उनको उन्होंने बुलाना ही है। नाथमल भाई।
ओम शांति, ओम शांति। दोबारा फिर बोलिए, सभी बोलिए ओम शांति। परमपिता परमात्मा हम सभी का रक्षक भी है, गाइड भी है और पालनहार भी है। मुझे बहुत खुशी हो रही है कि आज इतना सुंदर इस कार्यक्रम का टॉपिक रखा है, Ethical Values in Legal Profession. और मैं हमारे मंच पर उपस्थित honourable justice S Pujari ji, honourable justice N Jindal ji, और अभी सभा में थोड़ी देर के पहले ही आप उपस्थित थे राजू अय्यर जी, रश्मि बहन, दूसरी रश्मि बहन त्रिवेदी जी, हिमांशु नागरी जी और ऑनरेबल पूर्व मिनिस्टर मदन चौहान जी, सभा को कंडक्ट कर रहे हैं मनीष भाई जी, और सामने उपस्थित भी हमारे सीनियर पश्चिमपुरे जी, वीरेंद्र कुमार जी और इस विंग के चेयरपर्सन, इनकी उम्र आप देखिए लेकिन फिर भी इस विंग के लिए जी जान से लगे रहते हैं हमारे आदरणीय भ्राता महेश्वरी जी, और उनके साथ साथ जो भी जहाँ से पधारे हैं इस सभा में उपस्थित हैं और जो उपस्थित नहीं भी हैं किसी कारणवश, सभी को मैं स्वागत भी करता हूं और एक सुंदर विचार भी रखता हूं कि कितना समय निकाल करके क्योंकि आप मेरे से ज़्यादा जानते हैं कि ये Legal Profession में मैं केवल सुनता हूँ कि एक बार कोर्ट में खड़े होने के लिए किसी पार्टी का केस लेकर के कोर्ट में हाजिर होने के लिए वो जीतेगा या हारेगा मतलब नहीं, लेकिन लाखों रुपया लेते हैं फीस, है ऐसा? क्योंकि आप सब ज़्यादा जानते हैं। तो उस प्रोफेशन के लोगों को यहाँ पर आना और तीन दिन तक इस कार्यक्रम में सम्मेलन होना, सम्मिलित होना, ये बहुत बड़ी बात है। इतना समय निकाल करके, इसलिए मैं तो कहूँगा कि अपने आप के लिए, अपने समय निकालने के लिए ज़ोरदार ताली बजाइए कि आप कितने महान हैं। अपने लिए आपने एक मन के अंदर जो आज जो इस टॉपिक को रखा है उसको आपने साकार रूप दिया यहाँ आकर के, क्योंकि आपके नोटिस में ये बात आई कि ब्रह्मा कुमारीज Ethical Values के बारे में बात करते हैं, उसके बारे में बताते हैं, और उसको सुनने के लिए, सुनाने के लिए, उसको जानने के लिए, समझने के लिए आप सब यहाँ पर अपने आप को लेकर के आए। ये भी एक अपने आप में Ethical Values है, है? क्योंकि ये आपने सुना, हमारे जज साहब ने सुनाया कि हमारे जैसे भाई या बहनें कितने लोगों को इस कॉन्फ्रेंस के बारे में बताया होगा। जैसे आपने सुना, मैंने भी उड़ीसा के अंदर जितने जजेस हैं सबको इनवाइट किया, लेकिन कौन पहुंच पाया यहाँ पर? जिनके अंदर Ethical Values हैं। सबने सुना, लेकिन पहुंच पाया कौन? क्योंकि उनके दिमाग में है कि ये ब्रह्मा कुमारीज में जाने के लिए Ethical Values के बारे में ही चर्चा होगी, उसके बारे में ही सुनना होगा, उसके बारे में समझना भी होगा, करना ना करना वो बाद की बात आती है। अब दूसरी बात है कि देखिए, बहुत ही थोड़ा सा बोलने में ये भी लगता है, संकोच भी आता है कि Ethical Values के को जिंदा रखने के लिए, Ethical Values को समाज में बनाने के लिए Ethical Values को सिस्टम में, अर्थात लीगल सिस्टम में ज़रूरत है।
समझ पा रहे हैं ना आप? क्योंकि मेरे से तो ज़्यादा आप सभी जानते हैं। समाज के अंदर एथिकल वैल्यूज अगर हैं तो लीगल सिस्टम में एथिकल वैल्यूज ऑटोमेटिक आएंगी और ऑटोमेटिक ही एथिकल वैल्यूज के कारण समाज जो है वो चलेगा। लेकिन एथिकल वैल्यूज या मूल्य जो है, वैल्यूज जो है वो कहीं न कहीं कम हो जाती है। उसको स्टेब्लिश करने के लिए फिर लीगल सिस्टम में भी वो एथिकल वैल्यूज चाहिए। क्यों चाहिए भला? क्योंकि लीगल सिस्टम भी एक क्वेश्चनेबल हो गया है और जिसके कारण आज आप ज़्यादा जानते हैं, क्योंकि आप डायरेक्टली जुड़े हुए हैं, कितने लाखों केस पेंडिंग चल रहे हैं। जबकि ये बताया जाता है कि जजों की संख्या कम है। भाई संख्या कम हो या ज़्यादा हो, लेकिन एक वो भी समय था जिसके बारे में आज हम चर्चा कर रहे हैं कि भारत Swarnim Bharat था, जहाँ पर कि हर मन के अंदर सुख था, शांति थी, आनंद था, प्रेम था, पवित्रता थी। तो वहाँ पर कोई झगड़ा नहीं था, कोई फसाद नहीं था, कोई भी एथिकल वैल्यूज का ह्रास नहीं था, अर्थात कमी नहीं थी। तो वो सिस्टम की भी एक था जिस सिस्टम के अंदर कोई भी कोर्ट नहीं था, कोई भी जज नहीं था, कोई भी वकील नहीं था। आप ये सोच सकते हैं कि ये कैसे होगा, लेकिन ये ब्रह्मा कुमारी का ये प्रैक्टिकल एक विजन है कि ऐसी दुनिया स्थापन हो रही है, आने वाली है, जहाँ पर कि ये प्रोफेशन नहीं होगा, पुलिस भी नहीं होगी, क्योंकि चोर नहीं तो पुलिस की जरूरत नहीं, क्राइम नहीं तो पुलिस की जरूरत नहीं। तो जहाँ पर कि हंड्रेड परसेंट वैल्यूज होंगी, जिसको हम कहते हैं एथिकल वैल्यूज होंगी, जहाँ पर कि हर एक मन के अंदर, और आप थोड़े समय के पहले भी चले जाइए, आज से पचास साल पहले भी चले जाइए, और आज भी कुछ कुछ एरिया ऐसे हैं जहाँ पर घरों में ताला नहीं डलता है, जहाँ पर कोई क्राइम नहीं है, क्राइम रेट बहुत कम है। तो कहने मतलब क्या है कि ये बातें हमारे जीवन के अंदर थी। सुख, शांति, आनंद, प्रेम सबको चाहिए। कोई भी व्यक्ति ऐसा है जो हाथ उठाएगा मुझे ये नहीं चाहिए? सबको चाहिए सुख, शांति, आनंद, प्रेम, पवित्रता सबको चाहिए। और ये भी आपको पता है कि आत्मा के ये सारे अपने गुण हैं। आत्मा के अंदर ये ओरिजिनली उसके अंदर है सुख, शांति, आनंद, प्रेम, पवित्रता, ये उसकी आत्मा के अपने गुण हैं, लाइव हैं। लेकिन हुआ क्या, वो उस चीज़ को भूल गया और किसके कनेक्शन में आ गया। जैसे मान लो एक हीरा है, उसके अंदर चमक है, लेकिन वो उसका मूलभूत क्या है, वो भी एक ब्लैक डायमंड है, अर्थात वो भी उसका ढक, कवर ढका हुआ है, तो उसको तराशते हैं तो वो हीरा बन जाता है। तो ठीक इसी प्रकार से हमारी आत्मा के अंदर मूलभूत वैल्यूज हैं, लेकिन उन मूलभूत वैल्यूज को पांच दुश्मनों ने, जिसको हम कहते हैं काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार, ईर्ष्या, द्वेष, आलस्य, इन्होंने उसको कवर कर दिया, वो उसके संपर्क में आ गए। तो जब उसके संपर्क में आने से आत्मा के जो ओरिजिनल जो गुण हैं वो प्राय विलुप्त हो गए। हंड्रेड परसेंट विलुप्त नहीं हुए हैं, लेकिन प्राय विलुप्त होने के कारण क्वेश्चन आया और आज जरूरत पड़ी कि ethical values in legal system. अगर वो अपने मूलभूत गुणों के अंदर आत्मा चलती है, व्यक्ति चलता है, सोसाइटी चलती है, तो आज इस चीज़ की जरूरत नहीं होती। तो इसलिए ब्रह्मा कुमारी जी ने यह सब्जेक्ट लिया और बहुत ही, जिसको आज कहते हैं कि समय की पुकार, ये समय की ज़रूरत है कि आज ये लीगल सिस्टम में आना चाहिए। जज साहब ने खुद कहा कि उस एथिकल वैल्यूज़ की डाउन ट्रेडेंस आज उस सोसाइटी अर्थात लीगल सिस्टम में, या कहो कि जज वकीलों के पास में भी उसका वैल्यूज जो है डाउन हो गया है। ये छुपाने की बात नहीं है, हम सब जानते हैं। वो भी क्वेश्चनेबल हो गया है, जिसको हम इंडिया के, भारत के संविधान के मुताबिक पिलर कहा जाता है। तो अगर किसी कुर्सी के अगर चार पिलर हैं और उस पिलर में कोई भी एक पिलर भी हिलने लगे तो बैठने वाला व्यक्ति क्या होगा? ठीक से बैठ पाएगा? नेचुरल है उसकी कुर्सी, वो, वो भी हिलता रहेगा। तो आज लीगल सिस्टम में भी इसकी जरूरत क्यों पड़ने लगी? क्योंकि आखिर वो भी इंसान है, व्यक्ति है, और वहीं से नीचे से ऊपर आया है, तो उसके अंदर वो आत्मा के अंदर जो मूलभूत गुण हैं, जो क्वालिटी है, वो कहीं ना कहीं लैप्स हो गई हैं, प्राय लुप्त हो गई हैं। तो इसलिए प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी विश्वविद्यालय के अंदर आते ही ये मंत्र दिया जाता है कि मैं कौन हूँ, मैं एक आत्मा हूँ। उसको रियलाइज करवाया जाता है कि आप एक व्यक्ति अर्थात शरीर नहीं, आप एक आत्मा हो, और आत्मा के अंदर जो गुण है, क्वालिटी है, वो आपकी अपनी वैल्यूज हैं। उसको फिर से हमें लाना है, उसको फिर से हमें उजागर करना है, फिर से उसको अपने जीवन के अंदर उतारना है। क्यों? वो है इस बिल इनबिल्ट हैं, वो कहीं से लाना नहीं, उधार नहीं लेना, कहीं से खरीदना नहीं है, आत्मा के अंदर इनबिल्ट हैं। उन क्वालिटीज़ को, उन वैल्यूज़ को अगर हमारे अंदर फिर से हम स्थापित करते हैं या फिर से उसको हम लेते हैं, तो नेचुरल है कि वही हमारे जो कहते हैं इनपुट होगा वही आउटपुट होगा। और अगर हमारा इनपुट अर्थात हमारे अंदर वो जागृति आ गई तो उसी के मुताबिक हमारी लाइफ सिस्टम चलने लगेगा और वो लाइफ सिस्टम दूसरों के साथ में भी होगा। और जब दूसरों के साथ में होगा तो जो कहते हैं बेंच के इस तरफ और इस तरफ, इनसाइड आउटसाइड, दोनों सिस्टम अगर ठीक हो गए तो हमारा टोटल वैल्यू सिस्टम ठीक हो जाएगा। इन्हीं शब्दों के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। ओम शांति।
बहुत बहुत धन्यवाद नाथमल भाई का, जिन्होंने बहुत संक्षिप्त उद्बोधन से अपनी शुभकामनाएं हमें दी। और मुझे लगता है कि हम समय से अपना कार्यक्रम चला रहे हैं, हमने जो टाइम रखा है उस ही टाइम पे हम पूरा करेंगे इस कार्यक्रम को। और इसमें न केवल हमारे श्रोता सहयोग कर रहे हैं, हमारे वक्ता भी इसमें सहयोग कर रहे हैं, और ये हमारी पंक्चुअलिटी को शो करता है। बीइंग एन एडवोकेट एंड जजेस, हम लोग टाइम का बहुत ध्यान रखते हैं कि किस टाइम शुरू होना है और किस टाइम पूरा होना है। हमेशा हम इस चीज़ का ध्यान रखते हैं और टाइम से हम कर लेते हैं अपना काम पूरा। तो मैं एक छोटा सा निवेदन करना चाहूँगा और थोड़ा सा अभिवादन भी करना चाहूँगा। आज की सभा में हमारे बीच में बहुत सारे जुडिशल ऑफिसर भी आए हुए हैं हमारी सभा में। तो अगर जो भी हैं यहाँ पे सभा में उपस्थित, कृपया खड़े होके हाथ हिला के हम सब के साथ अपना कनेक्शन जोड़िए। खड़े होके, एक बार खड़े होके, जिससे एक दूसरे से आपका तारुफ भी हो जाए, मुलाकात भी हो जाए। हाथ हिला के एक दूसरे को पीछे देख के, जो पीछे वो आगे देखिए, जो आगे हैं वो पीछे। तो हम सब आपका बहुत तहे दिल से धन्यवाद करते हैं कि आपने अपना टाइम निकाला, और क्योंकि ये वर्किंग डेज़ हैं, इन वर्किंग डेज़ में भी आप आए, आपने सोमवार, मंगल और बुधवार दो तीन दिन का टाइम आपने निकाला छुट्टियों के अलावा, इसके लिए हम बहुत बहुत धन्यवाद देते हैं। और मैं चाहूँगा हम सब एक बहुत करतल ध्वनि से हमारे जुडिशल ऑफिसर्स का सम्मान करें कि उन्होंने आध्यात्म को जीवन में लाने के लिए एक प्रयास किया है। वैसे तो करते ही रहते होंगे, लेकिन फिर भी बहुत अच्छे से इन्होंने टाइम निकाला, और मुझे लगता है आपको खुशी भी हो रही होगी, अच्छा भी लग रहा होगा यहाँ आके कि एक नई जगह आए हैं जहाँ पे सिर्फ आपको पॉजिटिव पॉजिटिव चीज़ें देखने को, सुनने को, करने को मिल रही है, कोई नेगेटिविटी नहीं है, सबके चेहरे खिले हुए हैं। आ, मैं आशा करता हूँ आप जब से यहाँ आए होंगे तो आप सबके चेहरे भी खिले हुए होंगे। आपको लगता है बात ठीक है या मैं कुछ गलत कह रहा हूँ? किस किस को लगता है कि हम हमारे चेहरे खिले हुए जब से हम यहाँ आए हैं दो तीन दिन से? तो यहाँ की धरनी की विशेषता यही है कि हर व्यक्ति बहुत सकारात्मक संकल्पों के साथ अपना काम करता रहता है, किसी को कोई इंस्ट्रक्शन की ज़रूरत नहीं होती, सब एक दूसरे के प्रति समर्पित है, जिम्मेवार है, जिसकी जो सेवा है बिना कोई बात कहे सब अपनी अपनी सेवाएं करते रहते हैं। और इसके लिए किसी ने दो लाइन कही है, वो मैं आपको सुनाता हूँ। छोड़िए शिकायत, शुक्रिया अदा कीजिए, छोड़िए शिकायत, शुक्रिया अदा कीजिए, जितना है पास पहले उसका तो आनंद लीजिए, दूसरों के चक्कर में लगे रहेंगे जो हमारे पास है वही रह जाएगा।
तो इन्हीं शब्दों के साथ, क्योंकि हमारा ब्रह्मा कुमारी प्रांगण में हम लोगों को मेडिटेशन सिखाया जाता है कि कैसे अपने आप को भगवान से कनेक्ट करें, और जब तक वो विधि नहीं पता होगी तो हम कनेक्ट कैसे करेंगे। बहुत सारी चीज़ें हमें पता है लेकिन कुछ विधियां नहीं पता। जब तक विधि नहीं होगी सिद्धि प्राप्त नहीं होगी। तो इस विधि को समझाने के लिए, इस विधि का आपके साथ प्रयोग करने के लिए, आपको अभ्यास कराने के लिए मैं आमंत्रित करता हूँ हमारी आदरणीय राजयोगिनी टीचर जो अहमदाबाद से आई हैं, रश्मि त्रिवेदी दीदी जी को, कि वो आए और हम सबको राजयोग का अभ्यास करवाएं कि कैसे हम डे टू डे लाइफ में राजयोग को अपने जीवन में लाएं, कैसे अपने संकल्पों को सकारात्मक करके रखें। आदरणीय रश्मि त्रिवेदी दीदी आइए।
परमपिता परमात्मा Shiv Baba, dignitaries of the dais, on the dais और सारे मेरे दारा शास्त्री और लीगल प्रोफेशन के साथ जुड़े हुए जो भी आए हैं सी ए सी एस, सभी का अभिवादन है। दो दिन से आप इस आध्यात्मिक यात्रा के साथ जुड़े हैं। अपने व्यस्त व्यवसाय में एक मिनट का समय भी आपका मूल्यवान है। जब इस टॉपिक्स पर पूरे दो दिन से और पूरे दो घंटे से जो भी चर्चा चल रही है, पूरे खुले दिमाग से हम सुन रहे हैं। एक प्रोफेशन शुरू होता है तब व्यक्ति पुख्त वय का हो जाता है, लेकिन जब एथिक्स की बात आती है तो जब मानव जीवन जब एक समझदार व्यक्ति बन जाता है तब से उसका एथिक्स शुरू हो जाता है। मानव जीवन के साथ मूल्य जुड़ा हुआ है और एक व्यक्ति समाज में प्रस्थापित हो जाता है, घर परिवार में प्रस्थापित हो जाता है तो उसको एथिक्स लागू हो जाता है, उसका प्रोफेशन उसके साथ जुड़ा हुआ है। विश्व का कोई प्रोफेशन ऐसा नहीं है कि वहाँ एथिक्स नहीं है, और एथिक्स नहीं है तो जीवन भी नहीं है। जब आज़ादी के अमृत महोत्सव को हम मना रहे हैं तो मुझे एक बात याद आती है। हम वकीलों का या तो लीगल प्रोफेशन के साथ जुड़े हुए हर व्यक्ति को पढ़ना और रीड करना वो उसको कंपलसरी होता है। और ऐसे व्यक्तिगत स्वभाव भी, कुछ भी छोटा सा भी पेपर मिल गया तो पढ़ लेती हूँ। ऐसे ही एक दिन किसी के घर गई थी तो एक बुक पढ़ी थी, और वो बुक मैंने हाथ में ली। जब वो व्यक्ति मेरे साथ बात करने आए या बैठे, तब तक छोटा सा एक प्रसंग था और वो प्रसंग भी था गांधी जी का, वो बैरिस्टर का। गांधी जी अपने आश्रम में, साबरमती आश्रम में अपनी स्वतंत्रता की यात्रा के अनुसंधान में बार-बार आते थे और रहते थे। ऐसे ही एक दिन अपनी दिनचर्या को चलाते हुए सुबह गांधी जी ध्यान योग प्रार्थना के आग्रही थे। जैसे ही अपनी दिनचर्या आठ बजे के आसपास सुबह से निपटाकर आगे बढ़ रहे थे, उनको पता था कि आज मेरे घर जो बर्तन साफ करने वाला है वो आने वाला नहीं है। गांधी जी अपने घर को परिक्रमा पर निकले थे, तो जब किचन में गए, रसोई घर में गए, तो पूरा रसोई घर अगले दिन रात का जो भी बर्तन यूज़ किए हुए थे वो पड़े थे। गांधी जी को पता था कि आज बर्तन साफ करने वाला नहीं आने वाला है। गांधी जी तुरंत वहाँ ही रुक गए और वहाँ बर्तन साफ करने के लिए बैठ गए। अगले बरामदे में आश्रम में जो देखभाल करने वाला था उसको लगा अभी बापू क्यों नहीं आए, बहुत देर हो गई। तो ढूंढते ढूंढते वो अंदर गया तो बापू बर्तन सफाई कर रहे थे। कि बोला, बापू आप क्यों बर्तन सफाई करो, मैं हूं ना। नहीं, आप अपनी ड्यूटी पर, सेवा पर रहो। वो बहुत हिचकिचाया, लेकिन उसको पता था कि बापू मानेंगे भी नहीं। वो अंदर और बाहर हो रहा था। बापू ने कहा, आगे रहना, कोई आए तो बताना, बाकी आप अपनी सेवा पर रहो। इतने में एक व्यक्ति आया, फुल ड्रेस अटैची थी, सूट बूट से सजा हुआ था। बोला, मैं गांधी जी को मिलने आया हूँ, बापू से मिलने आया हूँ। तो वो देखभाल करने वाला भाई था, उसको लगा मैं क्या बताऊं, इतना बड़ा आदमी आया है, मैं ऐसे बताऊं कि बापू बर्तन कर रहे हैं।
वो थोड़ी देर देख रहा और देखते देखते उसको लगा ये क्यों बोल नहीं रहा, कि बताओ न मुझे बापू से मिलना है। कि बोला आप बैठो मैं बुला कर आता हूँ। वो अंदर गया और बापू को बताया कि बापूजी आपको मिलने के लिए शहर का बड़ा कोई व्यक्ति आया है। तो बापू ने कहा उनको अंदर लेकर आओ। कि बापू आप बर्तन कर रहे हैं, मैं अंदर लेकर आओ? हाँ हाँ भले अंदर लेकर आओ। वो बाहर गया, बहुत ही मन में था कि मैं कैसे बताऊंगा कि बापू आपको अंदर बुला रहे, अंदर आप जाएंगे तब बापू क्या करें। लेकिन बापू की आज्ञा थी और वो लेने गया, लेकर अंदर आया। तो बीच में उसने पूछा, वो महान व्यक्ति ने, बड़ी व्यक्ति ने, कि कहाँ है बापू, कि आप चलो ना मेरे साथ। वो अंदर लेकर गया कि ये रहे बापू। वो तो सूट बूट अटैची के साथ स्तब्ध हो गया कि बापू आप क्या कर रहे हो। तो बापू ने बोला आपको मेरा क्या काम है वो बताओ। तो बोला हमको बैठकर बात करनी है, मुझे आपकी स्वतंत्रता की, देश की सेवा में जुड़ना है। तो बापू ने बोला कि आपको देश की स्वतंत्रता की सेवा में जुड़ना है तो अभी मैं बर्तन सफाई कर रहा हूँ, आपको जुड़ने की आवश्यकता लगती है, ज़रूरत लगती है तो इस देश सेवा में आप जुड़ जाओ। वो व्यक्ति सुनकर स्तब्ध हो गया, क्या करूं, जो नहीं करूंगा तो मैं जो सेवा के लिए आया था बापू के साथ तो मेरी तक चली जाएगी, और जुड़ जुड़ जाऊंगा तो मैं तो सूट बूट पहनकर आया हूँ। तुरंत अपनी स्वस्थता को रिकवर किया और तुरंत ही अटैची को रख कर, सूस को उतार कर बापू के साथ बर्तन करने के लिए जुड़ गया। इतनी सी मुलाकात। वो अहमदाबाद का बड़ा धारा शास्त्री था और वो हम मुझे इसलिए याद आया कि हम सारे ही धारा शास्त्री यहाँ बैठे हैं। मूल्य की बात कहे, एथिक्स की बात कहे, सेवा की बात कहे, घर परिवार में रहते, समाज में रहते, विश्व में रहते, हमको मूल्य से जुड़ना है, एथिक्स से जुड़ना है, तो हमारे जीवन में आमूल परिवर्तन की जरूरत है। जीवन मूल्यवान है।
दुनिया में चार क्यू फेमस है। I Q intelligent quotient, E Q emotions quotient, S Q spiritual quotient. ये तीन क्यू फेमस है, लेकिन जब चौथा क्यू की बात आती है तो दुनिया में लोग आगे पीछे हो जाते हैं और चौथा क्यू है वो स्पिरिचुअल क्यू, स्पिरिचुअल क्वोशंट। जो आध्यात्मिकता हमारे जीवन में आती है तो पूरा ही हमारा परिवर्तन हो जाता है। मानवीय मूल्य बदल जाए तो प्रोफेशन के मूल्य भी बदल जाते हैं। हमको बार बार पढ़ने की कोई आवश्यकता नहीं कि मेरे, मेरा एथिक्स क्या है, मेरे प्रोफेशन का एथिक्स क्या है। हमको याद ही होना चाहिए और याद ही रहना चाहिए। ऐसी आध्यात्मिक संस्था के साथ आप तीन दिन की यात्रा में जुड़े हैं, जरूर कुछ लेकर जाएंगे और जरूर कुछ आप लेकर आए हैं। जो छोड़ना है उसे छोड़ देना और जो लेना है उसे ले लेना। तो इस आध्यात्मिक जगत की यात्रा के साथ हम तीन मिनट दिल से जुड़ जाना, मेडिटेशन कहे, योग कहे, और वो योग कनेक्शन हमारा अपनी आत्मा का परमात्मा के साथ जुड़ जाए, अपनी वैल्यूज के साथ जुड़ जाए। आप जहाँ भी बैठे हो वहाँ जागृत अवस्था में स्वस्थता से बैठ जाएं। जो भी बात, जो भी विचार यहाँ से मिले उसको मन में धारण करेंगे। जीवन एक मूल्य के साथ जुड़ा हुआ आध्यात्मिक जीवन बन जाए। मन को संपूर्ण शांत करो। शांति की शक्ति ही हमारे जीवन को आगे बढ़ाती है। शांति की शक्ति के साथ साथ और भी सारे मूल्य, सुख, आनंद, प्रेम, शक्ति और पवित्रता जैसे गुण जो परमात्मा ने मुझे आत्मा को दिया है, उसे इमर्ज करें। उस शांति की शक्ति दो भ्रुकुटी के बीच आत्मा निवास करती है। फील करे मैं आत्मा शांत स्वरूप हूँ। मेरा जीवन गुणों और शक्तियों से भरपूर है। मेरा जीवन मूल्यों से भरपूर है। मैं जहाँ भी जाऊँ, जिस जगह बैठूं, एक मिनट के लिए भी मेरे मन को मैं शांति से भरपूर करूँगा। जैसे ही शांति को मैं अनुभव करूँगा, साथ साथ और भी गुण और शक्तियाँ मेरे पास आकर्षित होकर आएगी। ऐसा मेरा जीवन आध्यात्म से भरपूर बन जाए और मेरा मानव जीवन जय जयकार से भरपूर हो जाए। ऐसी हम न्याय की देवी आत्माएँ, दिव्य आत्माएँ हमारे प्रोफेशन में दिव्यता को, मूल्यों को धारण कर पूरे विश्व की आत्मा को शांति से, शक्ति से, सुखों से, आनंद से भरपूर करें। ओम शांति, ओम शांति।
हाँ, बहुत धन्यवाद रश्मि दीदी का, जिन्होंने हमें कैसे मेडिटेशन करें एक छोटी सी उसकी झलक दिखाई। और मैं आप सबसे निवेदन करूंगा कि पूरा दिन हम यहाँ हैं और कल भी हैं, तो आप कोशिश कीजिए कि जो मेडिटेशन हॉल हैं, बाबा के रूम हैं, वहाँ बैठिए, दीदियों से बात कीजिए कि कैसे मेडिटेशन किया जा सकता है और बेहतर हम कैसे कर सकते हैं। वो आप सीखने का प्रयास करेंगे तो आपको बहुत उसका लाभ होगा। और इसी मेडिटेशन ने जैसे आपने देखा जस्टिस राठी हमारे बीच में है, माहेश्वरी भाई साहब हमारे बीच में है और, और भी जजेस हमारे बीच में हैं, तो इन लोगों ने जीवन में मेडिटेशन को यूज़ किया और उसी के प्रयोग को उन्होंने अपने प्रोफेशन में भी लाया और उसके इतने अच्छे परिणाम उन्होंने देखे और लोगों को भी दिखाए, जिससे समाज में एक नए दौर का, एक नई व्यवस्था का स्थापना का एक छोटा सा कार्यक्रम शुरू हुआ। तो अब मैं बुलाना चाहूँगा आमंत्रित करता हूं honourable mister justice A N Jindal साहब को, जो पंजाब और हरियाणा हाई कोर्ट के जज रहे हैं और जिन्होंने कल भी हमारी सभा को संबोधित किया था। आज उनकी शुभकामनाओं से हम इस कार्यक्रम को सुसज्जित करेंगे। आदरणीय जस्टिस ए एन जिंदल साहब।
मैं सबसे पहले उस परम पिता परमात्मा शिव पिता और ब्रह्मा बाबा और हमारी दादियों जिन्होंने जिन्हों की ये प्लानिंग से और हमारी दीदियों की प्लानिंग से ये प्रोग्राम फिक्स हुआ, मैं उनको प्रणाम करता हूँ और उनको याद करता हूँ। ओम शांति। हम, मैं आज ये देख रहा था कि ये सभा कोई आम सभा नहीं है। ये शिव बाबा के चरणों में बैठे दरबारी और राज दरबारी सभी एक ऐसे इशू पर डिस्कशंस कर रहे हैं, कन्वर्सेशन कर रहे हैं और ऐसे इशू को आगे बढ़ाने के लिए प्लानिंग कर रहे हैं जो इशू सारी मनुष्यता को, सारी संस्कृति को रिफॉर्म करता है, सभी को डेवलप करेगा और सबको सुख शांति देने में भी हेल्प करेगा और हमारे दिमागों में से जो कचरा कीड़ा होता है वो निकल जाता है और जो नेगेटिविटी होती है और वो भी ख़त्म होके पॉजिटिविटी आ जाती है। ये पॉजिटिविटी का नाम ही एथिक्स है, पॉजिटिविटी का नाम ही करेक्टर है, पॉजिटिविटी का नाम ही कंडक्ट है। तो ये आप आप देखिए कि यहाँ पर आते ही आपका दिमाग पॉजिटिव हो जाता है। आप उस भरी दुनिया में जहाँ कोर्ट्स भी लगी हुई हैं, डिस्प्यूट्स भी जाते हैं, सारे लोग एक दूसरे के लिए लड़ते झगड़ते हैं, खींचते हैं, तो फिर भी वहाँ ये वकील वकील लोग जो उन लोगों के केसों को कंडक्ट करते हैं वो फिर भी अपने कंट्रोल में रहते हैं और कोर्ट का कोर्ट के एथिक्स, प्रोटोकॉल और उनके जो वहाँ पर ड्यूटीज़ हैं वो परफॉर्म करते हैं। उनको पता है कि भी हम इन लोगों को इंसाफ दिलाना है, उनको पता है कि भी जज साहब ने जो भी फैसला करना है वो उसके बारे में वहाँ पर उनके लिए अपने तरीके से कंडक्ट करते हैं। तो वकील जो है, वकील का प्रोफेशन है, ये कोई बिजनेस नहीं है। वकील का मतलब learned judge, learned advocates, they are known as learned advocates. They are, क्यों लर्नड का मतलब क्या है? लर्नड का मतलब ये है कि वो they have deep knowledge, they have deep knowledge, eloquence और wit also to handle the cases. They not only the facts of the case, but they know how to win over the, how to win over the favor of the court and to how to present the case of a party. उसकी स्पेसिफिक क्वालिफिकेशन है। जब वकील बनते हैं, ये बिजनेस नहीं है, it is not a business. Business और प्रोफेशन में डिफरेंस है। बिजनेस तो जो होता है वो प्रॉफिट के लिए किया जाता है, उसमें कोई क्वालिफिकेशन की ज़रूरत नहीं है, उसको कोई मेंबरशिप की ज़रूरत नहीं है, उसको कोई, उसका कोई फ़ी फिक्स नहीं है। जो उसने जितना काम करना है उसने अपना प्रॉफिट, प्रॉफिट के लिए ही करना है, उसने रिस्क बियर भी करना है। मगर जो जो प्रोफेशन है वो उसकी प्राइमरी ड्यूटी सर्विसेज की है, जो कि टुवर्ड्स the humanity है, टुवर्ड्स the common man है, टुवर्ड्स कॉन्स्टिट्यूशन है, टुवर्ड्स the general public है। तो इसके लिए तो, और इसके लिए उसको फिक्स फी मिलती है। उसकी फ़ी जो उसको मंदी का या उसको मंदी का चंगी का कोई उसके टेंशन नहीं है, जो उसने काम करना है उसके लिए एक फ़ी फिक्स हो जाती है, वो उसको मिलती है, वो उसके लेवल के मुताबिक वो पे होती है। उस मतलब I I would like to say that there is a big difference between profession and business, and main motive is to provide service. Membership of the body is required for entering into profession, and some minimum qualification is also required. In business there is no qualification, in profession there is a qualification, there is a graduation or law degree he is required. Then no specific capital is required. He has not to invest anything. He has to attain the membership of a bar council and then to membership of the bar, then he is eligible for any, anyone cannot argue the case before a judge, we know. And it is only the advocates or the pleaders who are permitted to argue the case, and if a party wants to argue, then he has to seek special permission of the court. Then code of conduct, जो आप कहते हैं एथिक्स, जिसको कहते हैं एथिक्स, जो कोड ऑफ कंडक्ट है वो प्रोफेशनल है, चाहे आर्किटेक्ट है, चाहे वो इंजीनियर है, चाहे वो वकील है, चाहे वो डॉक्टर है, उनके लिए कोड ऑफ कंडक्ट का होना बहुत ज़रूरी है। जहाँ जैसे प्रोफेशनल्स जो ऐसे बिजनेसमैन को कोई स्पेसिफिक कोड, चाहे उनके प्रोफेशनल यूसेज और कस्टम से कोई भी उनके बने हो कोई प्रोफेशनल एथिक्स, या उनको कोई ऐसा स्पेसिफिक रूल नहीं बना हुआ है जो कि उनको गवर्न करे। तो In the profession, in the profession you can not transfer your power, your transfer to argue the case कि मेरी से मेरी मुंशी, मुंशी मेरा आर्गू करेगा, मगर वो बिजनेस में ट्रांसफर ऑफ इंटरेस्ट हो जाता है। अगर आप शेयर ट्रांसफ़र करते हैं तो बिजनेस ट्रांसफ़र हो जाता है, ठीक है। Risk is no risk is involved in profession में, no risk is involved, and advertisement is prohibited in the profession, advertisement is prohibited in the profession, whereas the business depends upon the advertisement. अगर इतना वैल्यूएबल प्रोफेशन है, इसलिए ये जरूरी बन जाता है कि हमें किसी कोड ऑफ कंडक्ट में रहना चाहिए, कोई एथिक्स अप्लाई करना चाहिए। मैं 20 साल प्रैक्टिस किया, जब मैं, मैं सर्विस में आया, I was selected as an additional district जज, तो मैं प्रैक्टिस में भी देखा कि काफ़ी प्रोफेशन में भी इतना जो को-, जो एथिक्स होना चाहिए, we are not following that ethics. और हम एक सिपाही के, एक सिपाही ऊंचा बोल गया, एक तहसीलदार के साथ कोई झगड़ा हो गया, एक कहीं बाबू के साथ झगड़ा हो गया, तो वकील उठ के they go on strike. For what? I used to oppose that strike. For what? Your level is not the advo-, level of the advocate is not of the level of a constable. His advocate, his, not, his level is not of the, uh, le-, level of a babu, but he is, his level is very high. They are known as on, uh, learned advocates, gentlemen, and they are the keystone of the ark of the government. Keystone होता है जो, जो आर्क में टॉप का पत्थर होता है उसमें लगता है बाकी keystone. You are the keystone of the ark of the government. Why should you go down by going on strike, and why are you penalizing the litigants? You should not penalize the litigants only for the reason that there was a dispute with a constable. Then what is the remedy? Then you must bring it to the notice of the bar, um, president of the bar. Then he will take up the matter. He will go to the <coughs> he will go to the, uh, the officer or the babu or the, uh, SSP. Then the matter would be resolved. But the conduct of the lawyers has gone so det-, uh, deteriorated to the extent that for a lawyer they lock the courts. It is not the ethics. Ethics does not demand like this. And therefore, we should avoid such activities. We should not go for such, uh, such things. मैं देखा कि आपने ये भी देखा है कि ये सारे जितने भी it is a lawyers class जो है, it is treated as a higher High class, and it is there many politi-, many politicians, ministers, judges are born out of the lawyer class. It is the nursery of the judges, it is the nursery of the lawmakers, it is the nursery of the ministers. Therefore, we should conduct ourselves, we should remain in our, within our limits, to n-, not to, um, go by the hooligans. You, they, you have seen that hooligans go on strike and the gentlemen go, go to their houses and they don't intervene. They should, they should, uh, make them understand that you, mister, you are wrong. The newcomers are come and disturb the whole of the system as they are not earning, earning. Therefore, they are um, wasting the time of the courts also, and they don't want to learn. They don't want to adopt the guidance of their gurus, mentors, or the teachers. Now I come that, uh, why we should not, why we should not learn the ethics. If the ethics are not learned, then you know that the situation may go more deteriorated. And I had see, I had also the experience that I tried my level best to teach the, teach the ethics to the lawyers. As I, my brother said that for the judges, it is the eligibility of a judge to be honest. It is the, it is the duty of the judge to impart justice impartially. It is the duty of the judge to be patient. It is the duty of the judge to hear patiently and, uh, discharge his duties, uh, faithfully. And it is not the duty of the judge to be bribed or to decide the cases for, by unfair means. All the members of the legal profession have a prominent duty towards his client, toward to, uh, to present his case properly and with his best, best of his skill. But he should not try to make, try to defraud the, defraud the court, try to deceive his client, not to charge such, uh, charge such, uh, uh, things beyond his fee or such, uh, or by illegal means. And the ethics govern the working, the performance, and the conduct of the legal profession. Their duty is to promote the administration of justice. The duty is to maintain independence, integrity in the system, and assist for reaching the right decision. The advocates are also the mechanism for resolution of disputes.
Now, nowadays you must have seen that not only the regular courts are working for disposal of the cases, for the justice, for their, uh, for the litigants, but we are holding many Lok Adalats, many mechanisms for reconciliation, mediation or arbitration. The lawyers come at a great help for, to the courts for, for reaching the decision by amicable settlement. Therefore, the as, as uh, rightly said that there these three wheels of wheels imparting administration of justice, if work honestly, properly and uh, the, faithfully, then there, there would be Swarnim Bharat. Swarnim Bharat और क्या है? स्वर्णिम भारत है जहाँ पर स्पीडी इंसाफ मिले, फैसले हुए। पहले भी ऐसे होता था, राजे महाराजे बैठते थे धृतराष्ट्र के टाइम से लेकर अब तक। पहले राजे महाराजे फैसले करते थे, उसके बाद मुंसिफ हो गए, मुंसिफ के बाद ये जजेस हो गए, और जजेस के बाद अब डेवलपमेंट हुई तो पहले अनकोडिफाइड लॉ था, फिर कोडिफाइड हो गया, सीपीएससी वगैरह आ गई, तो सभी लॉयर्स को इंडिपेंडेंस, उसके बाद सब ये लॉ एप्लीकेबल हो गए। तो उसके यानी हमारा मेन पर्पस क्या है? मेन पर्पस क्या है कि लिटिगेशन को रिड्यूस करना। प्रॉब्लम क्या है, आ रही है कि प्रोफेशन और प्रोफेशनल्स इवन और जजेस even they they are they are contributing to delay the delay the justice. Reason being maybe कि there may be bulk of cases may be which they are unable to decide due to the shortage of the judges. पर ये बात सिर्फ ये नहीं है, ये बात सिर्फ नहीं है। क्या है कि लॉयर्स क्या है, सुपरफ्लुअस एप्लीकेशन दे देते हैं एक, या मान किसी तरीके से कोई बहाना बना के एप्लीकेशन दे के या किसी और तरीके से वो एडजर्नमेंट ले जाते हैं। जज की लिस्ट पर चालीस केस हैं, चालीस केस में से उसने दस केस में एडजर्नमेंट आ गई, उसको पता है ये कि इसके इसका ये तो ख़त्म हो जाएगा केस, इसमें है नहीं कुछ, तो वो इस तरीके से टैक्टिक्स करते हैं ताकि केस को डिले हो जाए। वो या एक स्ट्राइक आ जाती है या दस दिन की स्ट्राइक होगी तो वो ये समझो कि अब एक साल पीछे चला गया। तो ये डिलेज जो हैं इसको अवॉइड करें तो ये पेंडेंसी रह ही नहीं सकती। मैं तो मैं एक अब भी और मैं काउंटर कर रहा था कि जो हमारी हाई कोर्ट्स हैं वहाँ पर दस तीस तीस साल पुराने केस पेंडिंग पड़े हैं। उन केसों में क्या है, उनके तीस तीस साल के केसों में कुछ केस तो आप भी समझोगे जो सर्विस मैटर्स हैं, इलेक्शन मैटर्स हैं, वो केस इनफ्रक्चुअस हो चुके हैं।
वो केस कंप्रोमाइज़ हो चुके हैं। जिसका डाइवोर्स हो गया, जिसका डाइवोर्स की अपील चल रही है, वो डाइवोर्स वाला ही है नहीं, वो सत्तर साल का हो गया, उसने डाइवोर्स क्या करना है, मगर अपील उसकी डाइवोर्स के खिलाफ या डिसमिसल के खिलाफ वहीं पेंडिंग पड़ी है। ये भी देखना चाहिए कि वो केसेस को छांटा छांटी उसके देख के कि कितने केस ये काबिल हीयरिंग हैं या अबेट हो चुके हैं, मुलजिम को सज़ा हो गई, वो सज़ा, वो अपील पेंडिंग पड़ी है और वो उसकी डेथ हो गई, वो अपील अबेट हो गई, मगर अपील अभी हाई कोर्ट में पड़ी है। तो ये हम लोगों को थोड़ा बहुत ये सोचना चाहिए कि ये इनका भी कोई ये पेंडेंसी ऐसे भी ख़त्म हो सकती है कि कम से कम जो काबिल हियरिंग केस पड़े हैं उनकी ही सुनवाई की जाए, उनको ही देखा जाए। तो अगर वो निकल जाएं तो बाकी केसों की भी टर्न जल्दी आ सकती है। <coughs> जो बाकी एडवोकेट्स हैं, they not only represent the only their clients, they also represent the common cause. Uh, where there is any problem, where there is a, any social problem even, or there is a, uh, cause for the society, they stand by them. We have seen that in the freedom movement also, thousands of lawyers, even prominent lawyers just like Mahatma Gandhi, just like Doctor Ambedkar and, uh, Jawaharlal Nehru, Motilal Nehru, they came at the forefront to fight for the Indian, India, Indian freedom. तो ऐसा नहीं है कि उनकी बहुत महत्वता है, उनके बिना हमारी कोर्ट्स भी हमें असिस्टेंस ही नहीं मिलता। जो वकील असिस्टेंस हमें दे सकते हैं वो असिस्टेंस हमें कहीं से नहीं मिलती। तो इसलिए हम हेल्पलेस हो जाते हैं और हम इंसाफ नहीं दे पाते। और हमारे जजेस, और हमारे जजेस की भी क्या, हमारे और नीचे भी लोअर जुडिशरी में भी क्या प्रॉब्लम है। लोअर जुडिशरी में हमारे कुछ वकीलों को, जजेस को प्रॉपर असिस्टेंस नहीं मिलता, तो वो, वो प्रॉपर इंसाफ, वो प्रॉपर डिसाइड नहीं कर पाते। तो क्या एडिशनल सेशन जज की कोर्ट में जाता है केस, तो अपील में जाता है तो वो माइंड अप्लाई नहीं करते क्योंकि जज साहब ने ठीक ही लिखा होगा, तो ऊपर दो कोर्टों में डिसाइड हो जाता है, फिर अपील हाई कोर्ट में जाता है, उसकी वैसे ही इंटरफेरेंस कम रह जाती है, तो वो दो कोर्ट का डिसाइड किया, किया हुआ है तो उसमें बड़ी डिफ़िकल्टी हो जाती है। इसलिए मुफस्सल कोर्ट्स लॉयर्स को भी ये चाहिए कि अपना they remain updated and they main, they should maintain the ethics which they are duty bound to do it, they towards the judge, towards the opposite lawyer, towards the client, towards, क्योंकि जितनी देर वकील का फेथ जो वकील का क्लाइंट पर क्लाइंट में है उतनी देर ही वो काम कर सकता है। ये भी एथिक्स है कि वो उसके लिए बेस्ट वर्क करे, मगर उसको मिसगाइड ना करे, कोर्ट को भी मिसगाइड ना करे, लेटेस्ट लॉ पेश करे, तो भी ही ये Swarnim Bharat हो सकता है। तो ऐसे एथिक्स काफ़ी हैं जो कि एडवोकेट एक्ट उन्नीस सौ नाइनटीन सिक्सटी वन में भी लिखे हैं, bar council of India rules में भी हैं, वो भी लॉयर्स को सब पता है। मगर जो लोग यहाँ आते हैं उनको तो पूरा डिटेल वो वैसे ही सीख जाते हैं जिनके दिमाग में ब्रह्मा बाबा के, के दिए हुए उपदेश आ जाते हैं कि शांति में रहना है, गुस्सा नहीं करना और दूसरे की बात भी सुननी है, अपनी ड्यूटी भी करनी है। तो ऐसे में तो आप लोगों को तो एथिक्स सिखाने की कोई ज़रूरत भी नहीं है, मगर आप लोगों ने आगे आपका ड्यूटी है कि आगे भी ये बातें कन्वे करें कि आप अपने आप को रिफॉर्म करें ताकि कोर्ट्स की हेल्प कर सकें। इसलिए लीगल एथिक्स का होना कोर्ट में बहुत ज़रूरी है। और all the best, thank you, Om Shanti.
बहुत बहुत धन्यवाद जस्टिस जिंदल साहब का, जिन्होंने बहुत अच्छे से, बहुत विस्तार से बताया कि जजेस के क्या एथिक्स हैं, वकीलों के क्या एथिक्स हैं। पर मैं एक छोटा सा अनुभव अपने आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। मैं एक बिगिनर लॉयर हूँ एंड दिल्ली में प्रैक्टिस करता हूँ। तो मैंने ब्रह्मा कुमारी से एक छोटी सी चीज़ सीखी है। एथिक्स तो दुनिया भर के लिखे हुए हैं 1961 में। मुझे एक छोटी सी, मैं जनरली एक बात पूछना चाहता हूँ, हम जो वकालतनामा अपने क्लाइंट से साइन करवाते हैं, कितने एडवोकेट ने वो वकालतनामा सही से पढ़ा हुआ है? है किसी को बताओ? मैंने पूरे अपने 10 साल के करियर में सिर्फ एक बार पढ़ा है, पूरा का पूरा एक एक लाइन, उसके अलावा मैंने पढ़ा नहीं। कितने लोगों ने पढ़ा है? तो देखिए, जब हम अपना वकालतनामा जिस पे हम अपना सारा काम करते हैं वही नहीं पढ़ते, तो 1961 में क्या लिखा है और रूल्स में क्या लिखा है, इससे कोई ज़्यादा वो कंसर्न नहीं है। सबसे बड़ा कंसर्न है कि हम जो अपने परिवार के संस्कार लेके आते हैं और जो हम किताबों में पढ़ते हैं, सत्य, अहिंसा, प्रेम, शांति, उन्हीं को हम कहीं ना कहीं यूज़ करते हैं। तो मैंने तो एक प्रैक्टिस में एक छोटी सी बात इनकलकेट करी है कि जब भी मैं अपने केस के लिए जज साहब के पास जाता हूँ, 2 मिनट अपने आप को आत्मा समझता हूँ, 2 मिनट जज साहब को समझता हूँ और एक संकल्प करता हूँ कि मेरी बात बस बढ़िया से सुन ले जज साहब, फिर चाहे वो जो करे। और मेरा अपना एक्सपीरियंस है कि वो जज साहब मेरी बात पूरी ढंग सही से सुन लेते हैं, उसके बाद चाहे जो करे, ना मुझे प्रॉब्लम होती, ना मेरे क्लाइंट को होती और ना जज साहब को होती। और इतने साल हो गए मुझे वकालत में, मैंने बहुत सुना है कि जज जुडिशरी में बहुत करप्शन है, ये होता है, वो होता है। पर्सनली मुझे कोई उससे मेरा कोई इंटरेक्शन अभी तक हुआ नहीं कि मैंने किसी को दिया और किसी ने मेरे को ऑफर किया होगा ये कर दो, तो मुझे कभी ऐसा कोई अनुभव हुआ नहीं इस बात का। जब होगा अगली बार शायद मैं बताऊंगा। तो हम लोग दुनिया भर की बातें, सिस्टम में जितना कुछ है उससे ज़्यादा बातें हम इतनी करते हैं, गॉसिप इतना करते हैं, तो ऐसा लगता है कि जैसे सिस्टम ना हो गया वहाँ कचरा ही कचरा भरा हुआ, चाहे कुछ भी हो फिर वो।
तो ऐसा नहीं है, बहुत सारे अच्छे लोग हैं, जजेस भी बहुत अच्छे हैं, बहुत एक से एक अच्छे जजेस भी मैंने देखे हैं और एक से एक अच्छे वकील भी हैं जो इन एथिक्स को फॉलो करते हैं, फॉलो करने की प्रेरणा दूसरे को देते हैं। जजेस भी खुद भी करते हैं, अपने जूनियर जजेस को भी देते हैं और हम वकीलों को भी करवाते हैं। तो ये सब कुछ अपने ऊपर है। और किसी ने एक दो सवाल भेजे हैं कि भ्रष्टाचार कैसे ख़त्म होगा, पेंडेंसी कैसे ख़त्म होगा। आप अपना काम बढ़िया से करिए, भ्रष्टाचार भी ख़त्म हो जाएगा और पेंडेंसी भी ख़त्म हो जाएगी। हम दोनों जज और वकील दोनों एक दूसरे मतलब धुरी हैं, एक दूसरे के पूरक हैं, एक दूसरे के बिना हम चल नहीं सकते। अगर हम दोनों के बीच में हारमोनियस रिलेशन हो, बहुत ज़्यादा ईमानदारी हो, तो हम बढ़िया से हम काम कर सकते हैं और चीज़ों का निर्णय जो हम सोचते हैं समाज में होना चाहिए वो मिलेगा। ना भ्रष्टाचार रहेगा, ना ही कोई पेंडेंसी रहेगी, धीरे धीरे सब कुछ हो जाएगा। एक गीत की लाइन में सुनाता हूँ, आपको अच्छा लगेगा। जहाँ सत्य, अहिंसा और धर्म का, आपने सबने बचपन से सुना है, धर्म का पग पग लगता डेरा, वो भारत देश है मेरा, जो स्वर्णिम भारत है, एग्जैक्टली जो स्वर्णिम भारत की थीम है, किसी नगर में किसी द्वार पे कोई न ताला डाले और प्रेम की बंसी जहाँ बजाता आए सूरज शाम सवेरा। हर दिन बिल्कुल क्लियर हो, हर दिन में कोई दिक्कत ना हो, चारों तरफ शांति हो, वैसा ही स्वर्णिम देश हमें बनाना है। और वो हम सबके इंडिविजुअल के प्रयास से होगा। हम दूसरों को गाली दे के नहीं छोड़ सकते कि उसने ऐसा किया, उसने वैसा किया, उसने ये किया, मैंने क्या किया, ये देखने वाली बात है। जब सत्य की बात आती है तो हम सत्य पे कितना चल पाते हैं, जब हमें सही बोलना होता है, जब हमें क्राइम करने से बचना होता है, हम कितना कर पाते हैं, ये डिपेंड करता है। हम दूसरों को बड़ी बड़ी बातें सुना सकते हैं, लेकिन जब अपना नंबर आता है तो हम सबसे पीछे हो जाते हैं इसमें। तो इसी कड़ी में मैं बुलाना चाहूँगा हमारे भ्राता हिमांशु नागरी जी आए हमारे बीच में हैं, जो जोधपुर से हैं और पूर्व न्यायाधीश रहे हैं, जोधपुर के जिला न्यायाधीश रहे हैं। वो भी इस कार्यक्रम में अपनी शुभकामनाएं हमें देंगे। और मैं सभी वक्ताओं से निवेदन करूंगा कि समय की सीमा का ध्यान रखें, क्योंकि वह समय पूरा ही होने वाला है, क्योंकि हम तो इसीलिए जाने जाते हैं कि हम टाइम से सारी चीज़ें पूरा करते हैं। तो मैं बुलाना चाहूँगा आदरणीय हिमांशु नागरी जी को, वो भी अपनी शुभकामनाएं इस कार्यक्रम में हमें दें। जोरदार तालियों के साथ आप स्वागत करें।
ओम शांति। सम्मानित मंच, ऑगस्ट ऑडियंस एंड गेस्ट, हमारे जुडिशल सर्विसेज में, जुडिशल प्रोफेशन में एक इथिक है कि जब हाई कोर्ट जजेस बोल लेते हैं तो उसके बाद में जूनियर जजेस नहीं बोलते, क्योंकि बोलने के लिए कोई बचता नहीं है। तो एक, लेकिन मैं विद ड्यू परमिशन मैं बोलना चाहूँगा आपसे। आप हाँ जी, नहीं नहीं, सब्जेक्ट है value of ethics in judicial legal profession और साथ में ये role of jurist in legal profession. Society, legal profession को सोसाइटी से अलग नहीं किया जा सकता। सोसाइटी का रिफ्लेक्शन लीगल प्रोफेशन पर भी पड़ता है। मैंने सोचा नहीं था कि मैं, मेरे को कभी बोलना पड़ेगा यहाँ। मैं तो एक स्टूडेंट की तरह आया था, एक जिज्ञासु की तरह आया था, एक बिल्कुल रो व्यक्ति की तरह आया था, लेकिन मेरे को बोलना पड़ रहा है, तो आशा है आप ध्यान देंगे। तो सोसाइटी का रिफ्लेक्शन हर प्रोफेशन पर पड़ता है और हर प्रोफेशन पर पड़ता है तो एथिकल वैल्यू जो है, जहाँ डिटोरिएशन सोसाइटी में हो रहा है, तो उसका लीगल प्रोफेशन पर भी असर पड़ना स्वाभाविक है। और दूसरा ये कि ये Swarnim Bharat का क्या ये नारा क्यों देना पड़ा? Swarnim Bharat का नारा, Swarnim Bharat तो कभी था और उस टाइम उसकी क्वालिटी क्या थी? तो मैं सोचता हूं कि भारत प्लस इथिक्स Swarnim Bharat हो सकता है। तो सोसाइटी में पुण्य की स्थापना हो, अच्छे कर्मों की स्थापना हो, और अगर पूरी सोसाइटी में थोड़ा डिवाइनिटी आई है तो आएगी, तो निश्चित रूप से लीगल प्रोफेशन में भी डिवाइनिटी आएगी और एथिक्स का वैल्यू बढ़ेगी। हम सभी आस्तिक हैं, मैं जहाँ तक सोचता हूँ सभी आस्तिक हैं। आस्तिक हैं तो कर्मवाद के सिद्धांत को भी मानते हैं, और कर्मवाद के सिद्धांत को मापते हैं तो पुनर्जन्म के सिद्धांत को भी मानते हैं, और पुनर्जन्म के सिद्धांत को मानते हैं तो ये स्वाभाविक है कि फिर अपने को आत्मा और शरीर को अलग मानना पड़ता है। लेकिन ये आत्मा मृत्यु के बाद जाती कहाँ है, इसके बारे में गीता का एक श्लोक है, वो अठारहवें अध्याय का श्लोक है, चौदहवा नहीं चौदहवें अध्याय का अठारहवां श्लोक है। उसमें लिखा है, ऊर्ध्व गच्छन्ति सत्वस्था मध्ये तिष्ठ तिष्ठस्थि राजसा जगन्य गुणवृत्तिस्था अधो गच्छन्ति तामसा।
इसका जो लेमैन का जो आ, मैं कॉमन मैन हूँ, इसका जो अर्थ मैं जहाँ तक समझा हूँ वो ये है कि जिसमें सत्व गुण होते हैं वो ऊर्ध्व गति करता है, स्वर्ग में मोक्ष की तरफ गति कर सकता है। और जिसके राजसा गुण है, राजसिक गुण गुण है, राजसिक गुण मतलब जो न एक बहुत सहज व्यक्ति है, न ज़्यादा झूठ बोलता है, न ज़्यादा कोई ऐसा प्रपंच रखता है, वो व्यक्ति यथास्थिति में रहता है, मनुष्य बनता है। और तामसिक गुण वाला व्यक्ति जिसका जो फरेब में झूठ, चोरी और आदि जो उसके गुण ये निर-, दुर्गुण है, वो वाला व्यक्ति जो तामसिक गुण वाला होता है वो तिर्यंच गति में जाता है। तिर्यंच गति का मतलब ये है कि वो कीट पक्षी ऐसे योनि में जाता है। तो लेकिन आत्मा का बेसिक गुण क्या है? आत्मा का बेसिक गुण यह है कि वो निर्विकार रहे। निर्विकार मतलब उसका कोई कर्मबंध उससे जुड़ना नहीं चाहिए। कर्मबंध अगर जुड़ा तो वो फिर मोक्ष में नहीं जा सकता। कर्मबंध जुड़ेगा तो मोक्ष में नहीं जाएगा वो। तो जो कर्म तो उनकी निर्-, जो कर्म बंद हो गए हैं उनकी निर्जरा कैसे हो सकती है? उनको नष्ट कैसे किया जा सकता है? उनको नष्ट किया जा सकता है पुण्य से, अच्छे कामों से। मैंने कल वो गीता पर टीका ये चल रही थी पैनल सेशन, उसमें मैंने एक क्वेश्चन पूछा भी था, लेकिन शायद समय के अभाव के कारण वो नंबर पर नहीं आया। लेकिन मैं मेरे को वो उस प्रश्न का उत्तर मैं आज रात को आचार्य महाश्रमण की किताब पढ़ रहा था, उसमें उन्होंने श्रीमद् भगवद गीता और उत्तराध्ययन का बड़ा अच्छा कंपैरिजन किया हुआ है। और उसमें उन्होंने लिखा है कि आपके जो अच्छे गुण होते हैं, अच्छे गुण होते हैं उससे भी आपका कर्म बंद हो सकता है। वो कैसे हो सकता है कि यदि आपने कोई अच्छा कार्य किया, पुण्य का कार्य किया और फलाकांक्षा से किया, किसी फल की इच्छा से किया, राग द्वेष से किया कोई काम, अपने नाम अपनी प्रतिष्ठा हो इस काम से किया, तो वो जो क्वालिटी है वो क्वालिटी उस आत्मा का, आत्मा के लिए कर्म बंध पैदा कर देती है और वो फिर ऊपर नहीं जा सकती। ऊपर तो वही जाएगी आत्मा जिसके कर्मबंध क्षय हो चुके हैं, निर्जरा हो चुके हैं, बिल्कुल न तो अच्छे कर्म जुड़े हुए हैं उससे और न ही खराब कर्म जुड़े हुए हैं। लेकिन इसका मतलब तो ये कोई व्यक्ति अच्छे कर्म करेगा ही नहीं। तो अच्छे कर्म करने के पीछे क्या फिलॉसफी है? अच्छे कर्म इसलिए करते हैं कि जो आपने बुरे कर्म किए हैं उनकी निर्जरा हो सके, उनको वो नष्ट किए जा सके। तो जब जब तक आत्मा बिल्कुल निर्विकार कर्म से क्षय होके नहीं जा, जा, जाती है तब तक उनको स्वर्ग नहीं मिलता। तो ये एक, तो मैं ये चाहता हूँ, मैंने यहाँ दो दिन में रहा हूँ, मैं तो यही प्रार्थना करना चाह रहा था कि हम यहाँ से जब जाएं तो हमारे भी राग द्वेष कम हो, हमारी तामसिक वृत्तियाँ कम हो, तामसिक वृत्ति से हम राजसिक वृत्ति में जाएं, राजसिक वृत्ति से कोशिश करें कि सत सतो सतो सत सद्गुण को प्राप्त करें और हमारा परिष्कार हो सके, हम में भी ऋजुता आए, सरलता आए। बस इसी भावना के साथ में मैं पुनः आभार। ओम शांति, ओम शांति।
बहुत बहुत धन्यवाद भ्राता हिमांशु जी का, जिन्होंने आत्मा का परिचय दिया। जो ब्रह्मा कुमारीज में हमको छोटा सा सिखाया जाता है कि आप आत्मा हैं, इस शरीर के मालिक हैं, और जितना आत्मा की स्थिति में स्थित होंगे उतना ही जीवन में परिवर्तन आएगा, उतना ही आप अपने आप से कनेक्ट हो पाएंगे। तो सोपान दर सोपान हम उस स्टेप पे आ गए हैं जहां ये कार्यक्रम अभी पूरा होने वाला है। हमारे बीच में एक वक्ता बचे हैं जो अपना उद्बोधन देंगे, हमें शुभकामनाएं देंगे। उससे पहले एक छोटी सी बात मैं ऐड करना चाहूँगा, आप सबकी परमिशन से, जो मंच पे आसीन है और मंच के सामने है, आप सबने बहुत अनुभव किया है कि हमारा कानून हर बात के लिए काम करता है, लेकिन उसमें एक छोटी सी चीज़ जो मैंने महसूस किया, जो मेरे साथियों ने भी करी है, वो ये है कि अगर कोई भी क्राइम होता है तो उसकी पनिशमेंट के बारे में तो मुझे लगता है आईपीसी में सबने पढ़ा होगा, लेकिन अगर मैं कुछ अच्छा करता हूँ तो उसके लिए अप्रिशिएशन कहाँ है? किसी कानून में आपने पढ़ा हो तो हमें ज़रूर बताइएगा, और अगर नहीं है तो कोशिश कीजिएगा कि सरकार को बताएं कि कानून में अब ये प्रावधान किया जाए कि कोई कुछ अच्छा करता है तो उसे प्रशंसा मिले। अगर उसे प्रशंसा मिलेगी, अप्रिशिएशन मिलेगा, तो बहुत सारा अपराध, बहुत सारी दिक्कतें समाज से वैसे ही खत्म हो जाएगी। मेरा पर्सनल अनुभव है, लोग सरकारी महकमों में कहते हैं कि बड़ा अधिकारी छोटे को कभी अप्रिशिएट नहीं करता, चाहे वो कितनी भी मेहनत कर ले, और इसीलिए वो सिर्फ ड्यूटी करता है, वो सेवा नहीं करता है।
और ब्रह्मा कुमारी इसमें हमें सिखाया जाता है कि आपको सिर्फ सेवा करनी है और देखने वाला ईश्वर है, परमात्मा है, हमेशा आपके साथ खड़ा रहेगा जब आपको ज़रूरत होगी। लेकिन स-, महकमों में, दुनिया में इस-, इसका उलट होता है। आप किसके लिए कितना भी कर लीजिए अप्रिशिएट नहीं करेगा, और जैसे जैसे अप्रिशिएशन बढ़ेगा आप देखिएगा समाज में गुणात्मक परिवर्तन आएगा और हम एक सुखद अनुभव करेंगे समाज में। तो कोशिश कीजिएगा कि अप्रिशिएट करना सीखें हम, चाहे बात छोटी हो बड़ी हो, लेकिन हर बात पे अप्रिशिएट करना सीखें। तो मैं बुलाना चाहूँगा भ्राता मदन चौहान जी को, जो पूर्व मंत्री रहे हैं उत्तर प्रदेश सरकार में और तीन बार से लगातार मन-, अ, एम एल ए रहे हैं गढ़मुक्तेश्वर हापुड़ में। तो मैं उनसे निवेदन करूंगा वो भी अपना उद्बोधन इस सभा को दें।
ओम शांति। मैं समझता हूं कि काफ़ी अरसे से आप सब लोग धैर्य से बैठे हैं, ये भी एक एथिक्स है। और ख़ास तौर से मैं प्रजापिता ब्रह्म कुमारी और उनके सभी आयोजकों को धन्यवाद करना चाहूँगा कि इतने ज्वलंत मुद्दे पर, जिसका एक बहुत बड़ा क्षेत्र है, चिंतन के लिए आज ये शिविर लगाया गया। मैं उनका बारंबार धन्यवाद देना चाहता हूं। इस अवसर पर डाइस पर बैठे ऑनरेबल जस्टिस जिंदल साहब, ऑनरेबल जस्टिस एस पूजा हरि साहब और चेयरपर्सन बी के महेश्वरी जी, ऑनरेबल जज साहब Rathi ji, senior, senior advocate Ramesh Gautam ji, justice B K Nathmal, Nathmal ji, आदरणीय बी के रश्मि त्रिवेदी जी और भाई बी के मनीष जी, और विशेष तौर से मैं अटल जी का आभारी हूं कि मुझे यहां आने का मौका दिया। इसमें कोई दो राय नहीं, यहां सभी लोग कानूनविद बैठे हैं और मैं सामने बैठे हुए कानूनविदों को भी, डाइस पर बैठे भी सबको प्रणाम करता हूं, नमन करता हूं कि उनके कार्यकलापों से इस देश में किसी ना किसी ओर हम लोग जा रहे हैं।
उनका भी आभारी हूं कि वो अब तक बैठे हैं। ये जुडिशरी एक बहुत बड़ा विषय है, सबके काम का विषय है, और जो गरीब है उसका तो बेहद हितकारी विषय है, और इसकी बहुत देश को भी जरूरत है, व्यवस्थापिका को जरूरत है, कार्यपालिका को जरूरत है, और जो नजीर कभी बन जाती है, चाहे वो सर्वोच्च न्यायालय से बने चाहे और दूसरे न्यायालयों से बने, उसका बहुत बड़ा असर जाता है। वो असर अगर नैतिक तौर पे गया है तो इस देश का, इस देश का Swarnim Bharat बनाने के लिए बड़ा योगदान होता है उसका। आज दिक्कत यह है कि Swarnim Bharat था, लेकिन कुछ बीच में जो पीरियड गया है, अब जो हमारे नैतिक पतन, मानवता के पतन हुए हैं, हम कहां जा रहे हैं कि सोच भी नहीं पा रहे। उनको कैसे रोका जा सकता है, उसमें विशेष तौर से जो प्रजापति ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विद्यालय का ये जो चिंतन शिविर है, बहुत बड़ा योगदान कर सकता है। जो लोग यहां पर आए, जिन्होंने पार्टिसिपेट किया, भागीदारी की, अपनी भावनाओं से हम सबको उद्बोधित किया, उनके अंदर कुछ ना कुछ तो एथिक्स है, नहीं तो कहां किसके पास समय है। मुझे अटल जी ने बार-बार फोन किया कि आपको आइए, मैं सुनने आया था, लेकिन मुझे मौका मिला तो मैं उसके लिए इस विद्यालय का बहुत आभार व्यक्त करता हूं। मनुष्य का जन्म और उसका पूरा जीवन उसके विचारों से चलता है। मुझे भी जनता का सेवा करने का मौका मिला है, सरकार में रहने का भी मौका मिला है। पिछले 30 साल से मैंने जमीन से बात, जमीन से वर्क किया है। तो एथिक्स तो एक एक कदम, एक एक क्षण आपकी मदद करता है। और एथिकल वैल्यू चाहे धर्म की बात हो, चाहे कर्तव्य की बात हो, चाहे दया की बात हो, चाहे करुणा की बात हो, सब जगह हमारा नैतिक वैल्यू की जरूरत है। लेकिन जुडिशरी के अंतर्गत धर्म भी काम नहीं करता।
और एथिक्स भी काम नहीं करते, क्योंकि धर्म का भी सबके अपने अपने धर्म है, लेकिन एक धर्म वो है जो नैतिकता से जुड़ा है, जो उचित अनुचित में अंतर करता है, असली धर्म वो है। उस धर्म से नैतिक भी जुड़ा है। जिस प्रकार से हमारा तन भी है, मन भी है, धन भी है और आत्मा भी है, तीनों में चारों में फर्क है। तन भी विकृत हो सकता है, धन भी विकृत हो सकता है, मन भी विकृत हो सकता है, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि आत्मा कभी विकृत नहीं हो सकती। और आत्मा किससे जुड़ी है? नैतिक मूल्यों से जुड़ी है। जो अपनी आत्मा को प्रसन्न करेगा वही जीवन का सार्थकता को प्राप्त हो सकता है। और जीवन की सार्थकता को अगर लाना है, बाबा शिव के ज्योति को ज्वलंत करना है, तो इस आत्मा को प्रसन्न रखना पड़ेगा। आत्मा की खुराक है नैतिक मूल्य, और यदि हमने आत्मा की खुराक नहीं दी तो ये जो ब्रह्मांड है, ये जो हमारा समाज है, ये जो हमारे तमाम फैला हुआ साम्राज्य है, ये एक इन्वायरमेंट के प्रदूषण से जूझ रहा है, लेकिन हम अंदर के प्रदूषण से ही जूझ रहे हैं। अगर हमारा अंदर का प्रदूषण ठीक हो जाए तो सब कुछ ठीक हो सकता है, फिर बाहर का प्रदूषण भी ठीक हो सकता है। और वो तभी ठीक होगा जब हमारे नैतिक मूल्य, लेकिन हम कहीं ना कहीं मजबूरीवश, द्वेषवश, ईर्ष्यावश, लालचवश उन नैतिक मूल्यों को छोड़ते जा रहे हैं। और अगर जुडिशरी में नैतिक मूल्यों का समावेश हो जाए, सिस्टम के साथ साथ, कर्तव्य परायणता के साथ साथ, तो निश्चित तौर से इस देश को एक आयाम मिल सकता है। हम लोग राहत महसूस कर सकते हैं। जिस खोज में हम घूम रहे हैं वो अंदर नैतिक मूल्यों के द्वारा आत्मा से बाबा शिव को प्रसन्न कर सकते हैं, लेकिन वो तभी बड़ा त्याग की जरूरत है। और वही चीज ये विद्यालय ब्रह्म कुमारी प्रजापिता विद्यालय हमको सिखाने के लिए मुझे बड़ा अच्छा लगा, क्योंकि यहाँ का माहौल कुछ एथिक्स से, कुछ नैतिक मूल्यों से मुझे ओतप्रोत लगा है, क्योंकि यहाँ सबकी भावनाएं, सबकी सोच, सबकी विचारधारा कुछ ना कुछ परिवर्तन के रूप में आती है। और हम लोग अगर इस बात का प्रचार करें, इसको और आगे बढ़ाएं, और इस चिंतन शिविर में हमको कुछ ना कुछ मिलेगा। मनुष्य कुछ किसी के कुछ नहीं करता है। मैं अगर यहां पर उपस्थित हुआ हूं तो आपके लिए या कॉलेज के लिए नहीं हुआ, विद्यालय के लिए नहीं हुआ, अपने लिए हुआ हूं। अगर आदमी एक जरा सा भी इस भलाई का अच्छा नेक कार्य करता है तो इस समाज के लिए नहीं करता, देश के लिए नहीं करता। मेरी धारा है, मेरा अनुभव है, अपने लिए करता है। अगर अपने कर्म ठीक होंगे, फल कोई नहीं देता, किसी के हाथ में कुछ नहीं है। हम लोग चुनाव लड़ते हैं तो ये समझते हैं चुनाव से पहले मैं तो जीता हुआ हूं। हर उम्मीदवार ये मानता है कि जीता हुआ है। लेकिन जब जनता का आकलन होता है, नैतिक मूल्यों को वो जनता के बीच में जाते हैं, तो वो निर्णय ही सर्वोपरि होता है। लेकिन हम कहते हैं कि हमारे साथ धोखा हुआ है। धोखा नहीं हुआ, आपके कर्मों के आधार पर, आपकी सोच के आधार पर, आपके संस्कारों के आधार पर, आपके चित्रण के आधार पर, आपके चरित्र के आधार पर जनता का फैसला है। वो ज्यादा आज भी नैतिक है। इसलिए नैतिक मूल्य अगर इस देश में, इस समाज में, और जहां तक आज का सब्जेक्ट है, विषय है, न्यायपालिका में नैतिक मूल्य जितने आएंगे उतने ही हम लोग और ज्यादा, क्योंकि एक भारी जिम्मेदारी है। अगर इस देश में आम नागरिक, आम नागरिक के रक्षा कोई अधिकारों की कर सकता है तो वो सर्वोच्च न्यायालय न्यायालय ही है। एक गरीब आदमी को वैसे तो जहां से स्टार्ट होता है, अगर वहां भी नैतिकता है तो वो 10 मिनट में पुलिस उसको न्याय दे देती है गरीब आदमी को, एक मजबूत आदमी के सामने, अगर उसके पास ज्यादती हो रही है। और जब न्यायालय जाता है तो कभी-कभी 20 साल लग जाते हैं, वो मर भी जाता है और उसको न्याय मिलने में देरी हो जाती है। लेकिन इस देश का सहारा, इस समाज का सहारा, इस संविधान का सहारा, जितने बिल बनाए जाते हैं, जितने बिलों का, चाहे वो संसद में हो, चाहे विधायिका में हो, चाहे विधानमंडल में हो, उन सब की व्याख्या का जिम्मेदारी, किसी को उचित अनुचित ठहराना, वो तमाम जिम्मेदारी आज हमारे न्यायपालिका पर है। तो एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। कभी-कभी हम देखते हैं कि जो आदमी न्यायपालिका के सर्वोच्च पदों पर रहता है वो फिर कहता है कि मैं पॉलिटिकल में मुझे कोई लाभ का पद मिलना चाहिए, ले भी ले लेता है, तो क्या हमारी वहां मोरल वैल्यू, नैतिक वैल्यू जिंदा रह सकती है? उन नैतिक मूल्यों के लिए त्याग करना पड़ेगा और किसी के लिए त्याग ना करें, अपने लिए त्याग करें, क्योंकि कर्म के आधार पर फैसला आपके लिए ही होना है कि आगे आपको क्या करना है। इसलिए मैंने बहुत समय लिया, मैं आपका बहुत आभारी हूं, डाइस का भी बहुत आभारी हूं, लेकिन Ethical वैल्यू, एथिक्स जीवन का आधार है, इस आत्मा का आधार है और परम, परम पिता से मिलने का आधार है। ओम शांति।
बहुत बहुत धन्यवाद <clears throat> भ्राता मदन चौहान जी का, जो बहुत ही संक्षिप्त शब्दों में और बहुत ही सटीक बात उन्होंने कही कि अगर हम सब अपनी जिम्मेवारी का निर्वहन करेंगे तो हमारे जीवन में परिवर्तन आएगा और इंडिविजुअल का परिवर्तन ही समाज के परिवर्तन का वाहक बनता है, क्योंकि समाज की इकाई एक व्यक्ति है और वही एक व्यक्ति जुड़ते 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 देश बन जाता है और उसी देश जुड़ते जुड़ते विश्व बनता है। तो इंडिविजुअल ठीक हो जाएगा तो सारी दुनिया, सारी धरा ठीक हो जाएगी। तो आप सबने इतनी धैर्यता से इस कार्यक्रम को सुना, किसी किसी को आलस आया लेकिन फिर भी उससे लड़ के आपने अपने आप को यहाँ बैठा के रखा। इस बात के लिए मैं चाहूँगा आप एक जोरदार ताली अपने लिए कीजिए। तो आज के कार्यक्रम में आ, सबका धन्यवाद देने की आ, सेवा भी मुझे मिली है। तो मैं सबसे पहले परमपिता परमात्मा का धन्यवाद करना चाहूँगा जिन्होंने हमें ऐसा मौका दिया है जिसमें हम सब एक दूसरे से मिल सकें। इसके लिए किसी ने लिखा है, जीवन रंग है, तरंग है, उमंग है, क्योंकि किसी न किसी रूप में हम सभी एक दूसरे के संग हैं। और जब सब एक साथ होते हैं तभी आनंद आता है, तभी खुशी होती है, तभी स्नेह। अच्छी नहीं लगी लाइन ये? नहीं लगी, इसका मतलब मैंने ऐसे लिख ली, नहीं लगी। आपकी तालियां बता बताएंगे कि ये मैंने अच्छा लिखा था कि नहीं लिखा था। तो आज के कार्यक्रम में सबसे पहले निर्वैर भाई साहब जी का धन्यवाद जिन्होंने अपनी शुभकामनाएं हमें भेजी। अपना स्वास्थ्य ठीक नहीं था तो भी भेजी उन्होंने, वीडियो के माध्यम से, आधुनिक माध्यम से भेजी। साथ ही आज के कार्यक्रम के chairperson honourable mister justice S Pujahari साहब का भी बहुत बहुत धन्यवाद जिन्होंने अपना टाइम निकाला और हमको दो दिन तक अपना उद्बोधन से लाभान्वित किया। साथ ही भ्राता पी राजू अय्यर जी जो प्रेसिडेंट थे Institute of Cost and Management Accounts of India के, जिन्होंने बहुत संक्षिप्त सा उद्बोधन दे के, शुभकामनाएं दे के वो यहाँ से चले गए क्योंकि उन्हें फ्लाइट पकड़नी थी। उसके साथ साथ आज की की नोट स्पीकर डॉक्टर रश्मि ओझा जी, मैं एक छोटी सी गलती हो गई थी, मैंने उनको पर्ची थमा दी थी और बाई मिस्टेक हो गया था मुझसे, लेकिन बहुत अच्छा उन्होंने बहुत संक्षिप्त में इतना अच्छा उद्बोधन दिया, इतने सारे उदाहरण हमारे सामने प्रस्तुत किए, तो उनका मैं तहे दिल से धन्यवाद देना चाहूँगा कि उन्होंने आज के कार्यक्रम पे बहुत अच्छे से प्रकाश डाला। साथ ही मैं धन्यवाद देना चाहूँगा mister justice A N Jindal साहब का, जिन्होंने बहुत क्लैरिटी से और बहुत अनुभव के साथ जो प्रॉब्लम या जो एथिक्स का क्लैश होता है वकील में, एडवोकेट में एंड जजेस के बीच में या बार एंड बेंच के बीच में जो भी होता है, और जहाँ जहाँ फॉल्ट होता है उनको बहुत अच्छे से उन्होंने पॉइंट आउट किया। मुझे लगता है आप सबकी समझ में भी आएगा और हम कोशिश करेंगे उन्हें ठीक करने की। और साथ ही मैं धन्यवाद देना चाहूँगा भ्राता हिमांशु नागरी जी का कि उन्होंने संक्षिप्त में ही आत्मा का परिचय देने की कोशिश करी और वो हमें, मुझे लगता है समझ में भी आएगा। एक नया शब्द उन्होंने निर्जरा वर्ड यूज़ करा है कि जहाँ सब कुछ समाप्त हो जाता है, आप क्लियर हो जाते हैं। और साथ में मैं धन्यवाद देना चाहूँगा भ्राता मदन चौहान जी का, जिन्होंने, देखिए नेताओं की एक खासियत होती है कि बहुत सटीकता से बातें रखते हैं और जो क्लैरिटी आ जाती है चीज़ों को, तो यही आ, समाज में जुड़े रहने से, लोगों के वोट लेने से, लोगों से लगातार जुड़े रहने से उनमें एक काबिलियत आ जाती है कि बहुत अच्छे से अपनी चीज़ों को रख पाते हैं। तो उनका भी बहुत बहुत धन्यवाद। आप ताली बजा बजा के उन सबको भी अपना धन्यवाद ज्ञापित कर सकते हैं। साथ ही आ, मैं धन्यवाद देना चाहूँगा हमारे भ्राता नाथमल जी का, जो हमेशा अनथक रहते हैं अपनी सेवाओं के लिए और हमेशा जुडिशरी के आ, जो ऑफिसर्स हैं उनसे मिलते रहते हैं, उन्हें लाने का प्रयास करते हैं कि उनके जीवन में भी गुणात्मक परिवर्तन आए, जिससे वो और अच्छे से डाइस पे बैठ के निर्णय दे सके, शांति से, प्रेम से, आनंद से वो अपना काम कर सके। और मैं धन्यवाद देना चाहूँगा जिन्हों अपनी बहन रश्मि त्रिवेदी जी का, जिन्होंने हमें मेडिटेशन करना सिखाया। उम्मीद है आप सबको आनंद आया होगा। आया था आनंद मेडिटेशन में? नहीं आया था। जैसे आपकी तालियां बजती पता लग जाता है कि आनंद था कि नहीं था। अच्छा, ये ध्यान रखिए, जैसा हम देते हैं वैसा ही हम पाते हैं। आप किसी कार्यक्रम में बोलेंगे और वहाँ भी ऑडियंस ऐसी तालियां बजाएगी आपके लिए भी, बड़ी ढीली ढाली सी, आपको भी कोई उत्साह नहीं आएगा। तो अगर आपको अपने लिए भी तालियां बहुत मजबूत चाहिए तो आपको बजानी पड़ेगी। तो क्योंकि रिटर्न होता है ना, जैसा बोएंगे वैसा काटेंगे। जैसे जज साहब ने बताया, दो तीन वक्ताओं ने हमारे बताया कि जैसा बोएंगे वैसा काटेंगे। तो आप बोते रहिए, खूब तालियां बजाइए तो आपके लिए भी तालियां बचेंगी। और इन सबके बाद भी एक व्यक्ति और बचा है जिसको धन्यवाद देना चाहिए। बताइए कौन है वो? है ध्यान किसी के?
<laughs> तो आज के लिए, इसके लिए तो मैं लता दीदी को धन्यवाद दूंगा कि उन्होंने मुझे अवसर दिया आज के कार्यक्रम को कोऑर्डिनेट करने का। तो बहुत बहुत धन्यवाद लता दीदी का, जो हमारी कोऑर्डिनेटर हैं ब्रह्मा कुमारीज में हेडक्वार्टर्स की। तो हमारी लता दीदी के लिए तो जोरदार ताली हो जाना चाहिए, क्योंकि उन्हीं की वजह से हम यहाँ पहुँचे हैं। पहले सर्वशक्तिमान परमपिता, उसके बाद हमारी दीदी जिन्होंने हम सबको बुलाया, बड़े हृदय से निमंत्रण दिया, छुट्टी दी, परमिशन मिली यहाँ आने की, रहने की, और हर तरह की सुख सुविधा का उन्होंने पूरा भार उठाया। पिछले कई दिनों से वो रेस्टलेस होके सेवाएं दे रही है, लेकिन परमात्मा उनके साथ खड़ा है, इसलिए उनके चेहरे पे कोई शिकन नहीं, सिर्फ आपको मुस्कुराहट दिखाई दी होगी। तो जोरदार ताली आदरणीय लता दीदी जी के लिए। और तो हमारे जी, और क्योंकि आज के कार्यक्रम के अध्यक्ष हमारे जज साहब थे, जो बहुत पॉपुलर हो गए हैं, दो दिन से खूब लोग उनको सराह रहे हैं उनकी वाणी को, तो मैं नाम भी नहीं लेना चाहूँगा। देखिए तालियां बज गई हैं। तो इसी के साथ आज का फॉर्मली ये कार्यक्रम हम पूरा करते हैं। जज साहब के बाद बस वो दो मिनट कुछ बोलना चाहते हैं, तो मैं आदरणीय जज साहब को बुलाना चाहूँगा, आइए प्लीज़। तो इसी के साथ आ, मेरी तरफ से मेरी वाणी को विराम।
ओम शांति। मेरे को कुछ बोलना नहीं है, चेयरमैन का हिसाब से लास्ट में बोलना था, मेरे को पहले चांस दे दिए मैं, लेकिन भाई साहब जैसे, वकील साहब जैसे अच्छा से परिचालन किए, इसीलिए उनको बहुत बहुत धन्यवाद देने के लिए मैं आया हूँ। यही है। और जो बोल रहे थे कोर्ट में हम भी देखते हैं, जो वकील कम बोलता है, टू the point बोलता है, वो हरदम वो जो बोलते हैं मेरे का कोई दिक्कत नहीं है, कभी दिक्कत नहीं होता है वो वकीलों का। तो वो अच्छा तो अधिवक्ता हैं, अच्छा यहाँ पर भी अच्छा परिचालन किया, इसीलिए मैं उनका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ और मेरे तरफ से एक आप लोगों को अनुरोध करता हूँ जोर ताली दे दें, इसीलिए मैं आया। और कुछ कब बोलेंगे, कुछ रखेंगे अगले सेशन के लिए और दूसरे टाइम के लिए आप लोग आएंगे, कुछ और ज़्यादा खुल के बोलेंगे, तब तो हम सेवानिवृत्त हो जाएंगे और खुल के बोलेंगे।
आ, तो आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। अब आपके लिए लंच तैयार है, तो आप आ, का लंच पे स्वागत है। और जो भी जूरिस्ट विंग के सदस्य हैं वो कृपया यहीं रुके, दीदी आपसे मिलना चाहते हैं, दो तीन मिनट की बस बात है। बाकी जो सदस्य नहीं हैं तो कृपया वो लंच का आनंद लीजिए, भगवान के ब्रह्मा भोजन का आनंद लीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद, आपने अपना टाइम दिया, बहुत बहुत धन्यवाद। हाँ, एक मिनट मेडिटेशन तो करना ही पड़ेगा, परमात्मा की याद कैसे भूल सकते हैं हम लोग।